हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आप सभी के पसंद यूट्यूब चैनल Rai Educational में। मित्रों, 69000भर्ती परिचर्चा आप सभी से करनी है और थोड़ा सा मुद्दा गंभीर ही है आप लोगों के लिए, क्योंकि आपके लिहाजा से ये मुद्दा गंभीर है। और यहाँ बात आ रही है आपके विश्वास की। इस पर बहुत ही गंभीर चर्चा होनी है इस वीडियो में। तो जो लोग विश्वास करते हैं किसी पर, बहुत ध्यान से समझ लीजिएगा, ये आपके लिए ही है, कुछ सीखने को मिल सकता है। और अगर आपको लगता है कि आपका कीमती समय कहीं लगा रहे हैं आप, देखिए सबके पास अपने अपने समय की गरिमा है, सबके पास पैसे आ सकते हैं, कई ढेर सारी चीज़ें आ सकती है जीवन में, लेकिन समय वापस नहीं आ सकता। तो आप जहाँ पर भी अपना समय देते हैं, एक कहीं ना कहीं विश्वास को दर्शाते हुए देते हैं, उस व्यक्ति विशेष से, उस व्यक्ति विशेष की सूचनाओं से, या कुछ भी हो। एक ईश्वर में भी आप जुड़ाव अपना महसूस करते हैं तो सिर्फ और सिर्फ विश्वास की वजह से, और कुछ भी नहीं, ठीक है ना। तो हर चीज़ों का मूल जो है वो है विश्वास। अब देखिए, आपने जितने भी मुझसे जुड़े अभ्यर्थी हैं किसी भी विभाग से, चाहे वो 69000भर्ती के हों, चाहे व्यक्तिगत रूप से जो लोग भी मुझसे जुड़े हैं, उनसे एक ही बात कहना चाहूँगा आप सभी से कि अपने विश्वास को इतना भी कमज़ोर मत बना लेना मित्रों कि कोई अपने स्वार्थ के लिए उसका दुरुपयोग करने लगे। सीधी और स्पष्ट बात है। कई मुद्दे ऐसे बीच बीच में निकल कर आ रहे हैं। मैं जब से ये 69000भर्ती को देख रहा हूँ और इस मुझसे करीब से कई लोग देखते होंगे, लिहाजा आप सभी बहुत करीब से जुड़े हैं, इस भर्ती प्रक्रिया के अंग हैं, महत्वपूर्ण अंग हैं। तो आप लोगों ने इसमें देखा होगा कई महत्वपूर्ण तथ्य आते रहे हैं और आपको प्रश्न चिन्ह आपके मानसिक प्रतिद्वंद्विता को और भी बढ़ाते रहे हैं, है ना। इससे आप नहीं इतर हो सकते या इससे मुखर भी नहीं हो सकते, विमुख भी नहीं हो सकते। लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि आपने विश्वास जिन पर जिन पर किया है वो आपके विश्वास पर खरे उतरे हैं कि नहीं उतरे हैं, वो आपको डिपेंड करना है, आपको इसकी जानकारी प्राप्त रखनी है। देखिए, सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है, दो टुक में बात बोल दूँ कि आप जिससे विश्वास रखते हैं, जिस भी चैनल से, जिस भी व्यक्ति से, जिनकी पोस्ट से, चाहे आप एफ बी पे हो उनसे जुड़े हों, चाहे आप व्हाट्सएप पे हों, चाहे उनसे यूट्यूब चैनल पे हों, चाहे उनसे व्यक्तिगत रूप से आप बातचीत करते हो, विश्वास का पैमाना लॉजिकली रखिएगा। आंख बंद कर कर किसी पर विश्वास करने की आवश्यकता नहीं हो, चाहे वो मैं हूँ व्यक्तिगत रूप से, चाहे वो दूसरा कोई व्यक्ति हो। मैं यहाँ पर अपनी बड़ाई, कुछ लोग यहाँ सोच रहे होंगे कि अपनी बड़ाई बस हर वीडियो में ये व्यक्ति करता रहता है, इसके पास तो कुछ काम है नहीं, बिल्कुल भी नहीं। लॉजिकली अगर आप देखेंगे सारी चीज़ों को तो आपको समझ में आएंगे कि लॉजिक वाली जो बात करता है व्यक्ति, वो लॉजिकली उनसे रिलेट हमको करनी है, ठीक है। एक बात हो गई। दूसरी बात पर आ जाऊं, शिक्षा मंत्री तक ज्ञानियों से नहीं बच पा रहे हैं। अब मुझ तक अगर आप ये ज्ञानी लोग सीमित होते, मेरे वीडियोस में आकर कमेंट में गाली गलौज करते, उल्टा सीधा अनाप शनाप बकते, तो बहुत अच्छी बात थी, क्योंकि मैं आप लोगों का मित्र हूँ, कह सकते हैं कि आपका एजुकेटर हूँ, जो भी आप जिस रूप में भी लेते हो मुझे, उस रूप में आप गाली गलौज करते हैं, कोई दिक्कत नहीं मुझे, क्योंकि ये मेरा व्यक्तिगत पैमाना है। लेकिन आप एक शिक्षा मंत्री को भी आड़े हाथों ले लिए हैं, उनको आ, कह सकते हैं ना कि उस तराजू पर परख रहे हैं जैसे हम लोगों को आप परखते हैं आके कमेंट सेक्शन में। और कई चैनल्स वाले इनको बता रहे हैं कि ये बीएड के अभ्यर्थियों ने किया भैया, मतलब उनको पूरा पूर्ण विश्वास है कि बीएड वाले जाकर वहाँ पर गाली गलौज करेंगे कमेंट सेक्शन में। <laughs> मतलब हद होती है किसी भी चीज़ को बोलने की, आंख बंद कर कर बोल दे रहे हैं कि बीएड के अभ्यर्थी ही ऐसा किए होंगे, मतलब उनके पास पूरी तरीके से प्रूफ है। अगर उनसे पूछा जाए, शिक्षा मंत्री उनको बुलाकर पूछें कि किसने किया था आपको पता है, तो बोलेंगे हाँ हाँ बीएड के अभ्यर्थियों ने किया था, मुझे पूरा पूरा विश्वास है। तो भैया आप ये एकदम सटीक तरीके से मत बोलिए कोई भी कि बीएड के अभ्यर्थी ने किया है या शिक्षा मित्रों ने किया है या बीटीसी अभ्यर्थियों ने किया है। अभ्यर्थी तो अभ्यर्थी, अगर वो अभ्यर्थी उनहत्तर हज़ार भर्ती की बात करता है तो वो उनहत्तर हज़ार भर्ती का अभ्यर्थी होगा, न कि वो बीएड अभ्यर्थी होगा, न कि वो शिक्षा मित्र होगा, न कि वो बीटीसी अभ्यर्थी होगा। आप जैसे यूट्यूब चैनल वालों ने, आप जैसे पोस्ट क्रिएट करने वालों ने, आप जैसे वीडियो बनाने वालों ने ऐसा बना दिया, लोगों को वर्गों में बांटना प्रारंभ कर दिया है। तो वर्गों में मत बांटिए, जो अभ्यर्थी इस भर्ती प्रक्रिया में वो उनहत्तर हज़ार भर्ती का अभ्यर्थी कहलाएगा। वो आपकी अलग मंशा है, आप अलग खिचड़ी पकाते हो तो वो अलग बात है, लेकिन मेरे लिए उनहत्तर हज़ार भर्ती के अभ्यर्थी हैं तो उनहत्तर हज़ार भर्ती के अभ्यर्थी हैं। तो किसी को इस तरीके से इंगित मत करिए, नहीं तो सबका अपना आत्मसम्मान होता है, मान सम्मान होती है, फिर वो प्रश्न चिन्ह उठाएगा आपके ऊपर। सीधी और स्पष्ट बात है। देखिए अब इम्पॉर्टेंट बात आप लोगों से ये कह रहा हूँ कि कई लोग मुझे ये बता रहे हैं, कई लोग वीडियोस अपने हिसाब से अपने चैनल्स पर प्रमोट करने के पैसे भी लेते हैं भैया। हर जगह कई लोगों ने आके चैनल पर कमेंट भी किया है वीडियोस में कि सर कुछ लोग वीडियो अपने चैनल, अब देखिए दो तरीके से लोग प्रमोट करते हैं वीडियोस को। एक तो आपको एक न्यूज़ देते रहेंगे, न्यूज़ देते रहेंगे, फिर किसी की वीडियो अपलोड कर देंगे। क्यों? क्योंकि उनको पैसे मिले हैं। यहाँ पर देखिए मैंने जिस बात से शुरू किया, यहाँ पर आपका विश्वास काम करता है। जानते हैं विश्वासघात कहाँ होता है? जहाँ पर एकदम तगड़ा विश्वास हो, जहाँ पर विश्वास हो ही ना, वहाँ पर कोई कैसे विश्वासघात कर सकता है। थोड़ा लॉजिकली अगर सोचिए, विश्वासघात कहाँ कोई करता है? जब किसी व्यक्ति के ऊपर जरा सा भी, एक रत्ती सा भी जिसके ऊपर संदेह ना हो, वो ये आ, काम कर ले जिसके ऊपर हम आँख बंद कर बोलते हैं मुझे इस पर पूर्ण विश्वास है। वहीं अगर आपके विश्वास का तिरस्कार करता है तो वहीं विश्वासघात होता है।
ऐसा होता है यहाँ पर। तो एक जगह एक वीडियो चला दी जाए, कुछ पैसों के लिए आपके विश्वास को ताक पर रख दिया जाए, फिर उसके बाद अलग से बोल दिया जाए नहीं नहीं मेरी तरफ से सही, तो वो वीडियो चलाने का क्या क्रियाकलाप रहा? कुछ नहीं रहा ना। मैं किसी को फोकस नहीं कर रहा हूँ, मैं यहाँ पर आपको कमज़ोर बता रहा हूँ कि इतना छोटा या इतना कमज़ोर अपने विश्वास को मत बना लीजिए कोई भी आपको तराजुओं पर तोलना स्टार्ट करे, ठीक है ना। तो इस चीज़ को बहुत अच्छे से ध्यान लीजिए। बहुत बड़ा यहाँ पर मैं भाषणबाजी या ज्ञान बांटने वाला कार्य नहीं करूँगा। मुझसे बड़े-बड़े ज्ञानी लोग हैं जिनसे शिक्षा मंत्री तक नहीं बच पा रहे हैं, तो मैं तो अभी बहुत छोटा सा व्यक्ति हूँ, मेरी इतनी हैसियत नहीं है। आप मुझे गाली गलौज देते हैं, मैं हाँ इतना है कि मेरे अंदर विवेकशीलता बहुत है, सहता रहूँगा। एक समय ऐसा आएगा कि इस सहने का परिणाम आपको मिलेगा, परिणाम क्या दुष्परिणाम मिलेगा, आपकी आदत पड़ जाएगी गाली गलौज करने की। मैं यहाँ पे जवाब नहीं दे रहा हूँ, कोई और अच्छी जगह आप जाएंगे तो वो अच्छे से जवाब दे देगा, तो आपको उसका जवाब मिल जाएगा, ठीक है ना। इसीलिए बोल रहा हूँ कि ज्ञानियों से बचिएगा। बाकी शिक्षा मंत्री जैसे इतने विवेकशील व्यक्ति, इतने उदार व्यक्ति की फेसबुक लाइव में आप लोगों से इतना कभी शिक्षा मंत्री किसी मंत्री को देखा है आपने? हर वर्ग के लोगों से जुड़ने की कोशिश क्यों? क्यों? क्योंकि वो एक प्राथमिक विद्यालय के अध्यापक रह चुके हैं, उनको एक एक चीज़ें पता है, वो बेस से उठ कर आए हैं, धरातल से उठ के आए हैं, धूल धूसर विद्यालयों, प्राथमिक विद्यालयों से उठ कर आए, उनको एक एक चीज़ें पता है और आप उनको आड़े हाथों ले रहे हैं। तो ये ज्ञानियों के लिए एक ही सलाह है, मुझे पता है मानेंगे नहीं, फिर भी अगर आपके दस लोगों में एक लोगों के दिमाग पर भी ये बात चल जाए तो बहुत अच्छी बात है कि अपने पैर पर कुल्हाड़ी मत मारो, नहीं एक दो लोग भी पकड़े जाओगे बहुत लंबे से रसीदे जाओगे। सीधी और स्पष्ट बात बोल रहा हूँ, जिस शब्दों में तुमको समझना है वो समझ लो। अपने पैर पर कुल्हाड़ी मत मारो, यही मेरा एक कहना है। नहीं तो जो ग्रुप बना बना कर क्रियाकलाप कर रहे हो ना, वो ग्रुपबाजी निकल जाती है, क्योंकि एक सुशील और शांत व्यक्ति इतनी अच्छे से बातें आपसे करता है और आप जाकर वहाँ पे गाली गलौज करते हो। मुझे कर दो, किसी और चैनल पर कर दो, वो तुम्हारी गरिमा के खिलाफ है कि तुमने उतनी शिक्षा प्राप्त की है, तो वो अलग बात है। लेकिन अपनी शिक्षा का प्रदर्शन ऐसे व्यक्ति के समक्ष मत करो जहाँ पर उसके भावनाओं को ठेस पहुँचे, क्योंकि वो इतना उदार व्यक्ति आपके प्रश्नों का जवाब देता है, जी जी करके बात करता है आप लोगों से। इतना इतने बड़े पद पर होने पे इंसान के अंदर अहम आ जाना चाहिए, इतना ऊंचा पद मिलने पर उसके अंदर अहंकार आ जाना चाहिए, लेकिन उस जैसा नीतिमान व्यक्ति, उस जैसा उदार व्यक्ति, उस जैसा सुशील व्यक्ति आपसे बड़ा होने के नाते भी जी जी करके बातचीत करता है, आपकी उदारतापूर्ण आपके प्रश्नों का जवाब देता है। इतनी भी शर्म नहीं है तुम्हारे अंदर? अपने जितने भी तुम्हारे परिवार में बड़े बुजुर्ग हैं सबसे ऐसी बात करते हो क्या, गाली गलौज करके ही?
दुखी होता है इन सारी वीडियोस को देखने पर। इतना सुशील व्यक्ति की उनकी वीडियो मैंने अपलोड की थी आप लोगों को, अगर आप उनके व्यक्तित्व को देखेंगे कहीं पर भी कभी एग्रेशन उनके आवाज़ में रहा ही नहीं। इतना सुंदर वाक्य कि वो बोलते रहे, हम लोग सुनते रहे। कुछ लोगों को यहाँ पर बुरा लगेगा कि आप सर इस पार्टिकुलर उसकी कर रहे हैं, पार्टी का आप बखान कर रहे हैं। नहीं नहीं नहीं, यही आप गलत सोचते हैं। मैं सिर्फ और सिर्फ एक व्यक्तित्व की बात कर रहा हूँ और मैं हमेशा से शिक्षा में राजनीति का पुरजोर विरोधी रहा हूँ। जो लोग मुझसे जुड़े हैं वो जानते हैं इस चीज़ को। तो मैं एकदम खुले आज बात अपनी रखना चाह रहा हूँ कि व्यक्तित्व और किसी भी पार्टी से अगर आप जुड़ते हैं तो उनकी नीतियों पर भरोसा रखिए। किसी एक व्यक्ति को मत उठा लीजिए कि फलाने व्यक्ति बहुत अच्छे हैं। व्यक्ति नहीं अच्छा होता है, उनकी नीतियाँ अच्छी होती हैं और वो नीतियाँ अच्छी हैं तो आप उसका समर्थन करिए, नहीं है तो पुरजोर विरोध करिए। यह आपका हक है, यह आपका राइट है। लेकिन पुनः बोल दूँ मित्रों कि किसी भी उच्च ओहदे के व्यक्ति को, विशेषकर मैं शिक्षा मंत्री को ही बोलना चाहूँगा कि इनको ऐसी टिप्पणी मत करिए, नहीं तो परेशान होंगे आप। याद रखिएगा इस बात को, ठीक है ना। बाकी पुनः बोलता हूँ, अपने विश्वास को बहुत मजबूत बनाए रखिए। आज का समाज ऐसा है ना कि आप जिस पर विश्वास करेंगे उस पर लॉजिकली विश्वास रखिए, है ना, कि अपना विश्वास कमज़ोर ना हो ताकि आपको परेशानी का सामना करना पड़े। बाकी मैं रोज़ ऐसे ही ज्ञान बांटता रहूँगा, जिनको ज्ञान लेना है वो लेते रहें, जिनको नहीं लेना है वो भी खुश रहें, बस यही कामना है। बाकी सुरक्षित रहिए, लॉकडाउन की स्थितियों का पालन करिए। परीक्षा हो चुकी है, ऑर्डर रिजर्व हो चुका है इन सारी चीज़ों का, ऑर्डर आएगा, भर्ती प्रक्रिया पूर्ण होगी, लेकिन सबसे पहले आपकी सुरक्षा सबसे ज़्यादा मायने रखेगी। तो सुरक्षित रहिए, आप भी सुरक्षित रहिए, अपने जनों का सुरक्षा जरूर रखिए। और जो ज्ञानी लोग गाली गलौज कर रहे हैं, मेरी यही ईश्वर से दुआ है कि आप भी सुरक्षित ही रहें, आपके परिवारजन भी सुरक्षित रहें, ताकि आप सुरक्षित रहेंगे तो ही तो गाली गलौज करेंगे ना। आप सभी अपने ही हैं। Best of luck, thank you so much.